हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Vishesh Goel और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Wiki World. तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, अभी जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के bcom program second semester business law का जो हमने शुरू कर रखा है केस स्टडीज़ की सीरीज़, उसी को आज कंटिन्यू करने वाले हैं। और आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ Indian Contract Act के चैप्टर नंबर थ्री के साथ, जिसका नाम है consideration. ठीक है ना? तो इसी के हम केस स्टडीज़ करेंगे, साथ में मैं आपको आंसर्स भी दूंगा, तो चिंता मत करना, बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से शुरू करते हैं। Question 1 says, A is enjoying his summer holidays in Shimla. In his absence, a storm damages the front lawn in the house of A. B, his next door neighbor and friend, calls the gardener and gets the lawn maintained. After coming back, A promises to pay in writing 500 to B for the expenses incurred and time spent. Later on, A refuses to pay. Can B recover the amount from A? सोचो, मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ अगर किसी को समझ में नहीं आया तो, कि ए जो है घर पे नहीं था और इसी के पीछे से एक स्टॉर्म आता है जिसकी वजह से उसका लॉन जो है डैमेज हो जाता है। जो उसका पड़ोसी है बी, उसने गार्डनर को बुला के लॉन ठीक करवा दिया। जब ए वापस आया तो उसने लिख के प्रॉमिस किया है बी को कि मैं तेरे को पाँच सौ रुपये दूंगा कि जो भी तेरा, अ, खर्चा हुआ है और तूने अपना टाइम लगाया। बाद में ए पैसे देने से मना कर देता है। तो क्या बी रिकवर कर सकता है अपने पैसे? पाँच सेकंड है आपके पास। ओके, आंसर देखते हैं। तो हाँ भाई, बी बिल्कुल रिकवर कर सकता है। क्यों? क्योंकि सारी कंडीशन सेटिस्फाई कर दी गई हैं अंडर सेक्शन 52 ऑफ 2। तो भैया सिंपल सी बात है, उसने लिख के दे दिया था तो भाई एक ये कॉन्ट्रैक्ट है तो इसलिए वो वैलिड है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। A is driving a car and after some time his car stops due to shortage of petrol. He requests B, a passerby, to help him and tow his car to the nearby petrol pump. B does the same and in return A promises to pay 100 to B. Is A bound by this promise? तो भाई अगर फिर से यही बात बोलता हूँ, अगर आपको समझ नहीं आया तो ए गाड़ी चला रहा था, उसकी गाड़ी रुक गई, पेट्रोल ख़त्म हो गया, उसने बी को बोला कि मेरी गाड़ी जो है पास वाले पेट्रोल पंप तक ले जाने में मदद करो। बी ने किया और ए ने प्रॉमिस किया उसे सौ रुपये देगा। तो क्या वो, अ, अपने इस बात से बाउंड है? आपके पास पाँच सेकंड है। ओके, आंसर देखते हैं। यहाँ भाई बिल्कुल सेक्शन टू डी के अकॉर्डिंगली यहाँ पे देखो पास्ट consideration है ए की, कि ए ने ए की इच्छा के अनुसार बी ने गाड़ी टो करी उसकी रिक्वेस्ट पे, वहाँ तक लेकर गया पेट्रोल पंप तक, और उसने बोला है कि जब उसको पैसे देगा तो देने पड़ेंगे। ठीक है, वो बाउंड है बिल्कुल। क्वेश्चन थ्री की तरफ बढ़ते हैं। A promises to contribute ten thousand rupees towards blind students welfare fund. The manager of the fund does not make any commitment. Later on, A does not pay the promised amount. Can the manager recover this amount? सोचो इसके बारे में।
ए ने बोला था कि वो दस हज़ार देगा ब्लाइंड स्टूडेंट्स वेलफेयर फंड को, ठीक है ना। और उसमें मैनेजर ने कोई कमिटमेंट नहीं करी थी, बाद में ए मना कर देता है, तो क्या मैनेजर रिकवर कर सकता है? इसका आंसर है नहीं भाई। क्यों? क्योंकि मैनेजर ने कोई स्टेप्स ही नहीं लिए, ठीक है। अब मैनेजर ने जब वो ही नहीं किया यार, उस समय कुछ कमिटमेंट नहीं करी तो बाद में इन्हें मना कर दिया, तो कॉन्ट्रैक्ट तो एक साइड से रह गया ना, उसने तो कुछ किया ही नहीं मैनेजर ने अपनी साइड से, तो इसलिए मैनेजर जो है नहीं कर सकता रिकवर, ठीक है ना। तो ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 4, A elder brother promises to give B his younger brother mobile phone as a birthday gift on his 25th birthday. Later on, A fails to fulfill his promise. B wants to file a suit against A. Will B succeed? A ने बोला था कि भाई मेरे छोटे भाई मैं तेरे को मोबाइल फ़ोन दूंगा तेरे 25वें बर्थडे पर, बाद में ए नहीं दे पाया, तो क्या बी उस पर केस कर सकता है? केस कर, कर भी देगा तो क्या जीत सकता है? तो इसका जवाब है नहीं भाई, बी नहीं जीतेगा, क्योंकि यहाँ पे एक एग्रीमेंट नहीं है। जो एक एग्रीमेंट होता है ना, गिफ्ट करने का एग्रीमेंट, ये इन्फोर्सेबल नहीं होता law के द्वारा, ठीक है। ये इसको चैप्टर में पढ़ाया गया है। पर जहाँ आप, जहाँ पे कंडीशंस, अ, सेक्शन 25(1 के अंदर सेटिस्फाई होती हैं, वो एग्रीमेंट्स इन्फोर्स किए जा सकते हैं, ठीक है। तो गिफ्ट है ये, तो बी सक्सीड नहीं हो पाएगा। क्वेश्चन 5 पे आने से पहले मैं आपको ये कह देता हूँ, इतनी मेहनत से ये पीडीएफ बनाई है, अब इतनी अच्छी है ना, <laughs> मेहनत से बनाई है, तो इसीलिए वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है ना, प्लीज़ रिक्वेस्ट है छोटी सी। ओके, क्वेश्चन 5 कहता है, मैं आपको कुछ केसेस बताने वाला हूँ, आपको बताना है कि वो एग्रीमेंट एनफोर्सेबल है या नहीं। फर्स्ट पॉइंट है इसमें, A agrees to B, uh, sorry, A agrees with B to sell him imported prohibited goods at certain price. ठीक है, इजी है, बताओ। चलो मैं आंसर बता देता हूँ कि भाई नहीं, ये consideration अनलॉफुल है सेक्शन 23 के हिसाब से, अनलॉफुल है तो यहाँ पे वो नहीं चलेगा, ठीक है। सेकेंड पार्ट देखते हैं, X agrees to sell his mobile phone to Y which is worth 5000 rupees for 1000 rupees. His consent was freely given. भाई अपना 5000 का मोबाइल वो उसको 1000 में बेचना चाहता है और उसकी फ्री कंसेंट है, तो बताओ भाई बहुत सिंपल है, यहाँ पे बिल्कुल सही है ये, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो कितना इनएडिक्वेट है consideration. वो भाई तो मोबाइल की वैल्यू 5000 है पर वो 1000 में देने को तैयार है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर वो एग्रीमेंट को वॉइड नहीं बनाएगा, उसकी con-, फ्री कंसेंट थी, कोई दिक्कत नहीं है। थर्ड पार्ट कहता है X owes 5000 rupees to Y and 8000 rupees to Z. Due to his financial instability he requests his creditors to accept 50% of the debt. Y and Z accept this lesser performance, but later on X refuses to pay. अब बताओ यहाँ पे क्या होएगा? तो देखो इसका आंसर है भाई, इस केस में Y और Z जो है वो आधा पैसा यानी 50% रिकवर कर सकते हैं। Y 2500 ले सकता है और Z जो है 4000 ले सकता है। क्यों? क्योंकि भाई उसने जो है बोल दिया था क्रेडिटर्स को कि वो 50% ले ले और उन्होंने उसको एक्सेप्ट भी कर लिया था। अब बाद में वो रिफ्यूज़ करता है तो वो गलत है, उसको पैसे तो देने पड़ेंगे और वो सिर्फ आधे ले सकते हैं क्योंकि वो आधे एक्सेप्ट कर चुके थे।
ओके, पार्ट 4 कहता है A owes B rupees two thousand, the debt is time barred by the law of limitation act. A promises to pay in writing rupees thousand, A later on refuses to pay. इसमें क्या होगा भाई, 2000 का कर्जा था, टाइम बार्ड डेट आपको पता ही है, इस टाइम के बाद जो है वो ख़त्म हो जाता है डेट, ठीक है। तो और उसने फिर बाद में इन्हें प्रॉमिस किया कि चल ठीक है मैं तेरे को 1000 रुपये दे दूँगा, लेकिन उसके बाद उसने मना ही कर दिया कि मैं तो दूँगा ही नहीं। तो भाई इसका आंसर है ए जो है वो 1000 रुपये देगा सेक्शन 25(3 के अकॉर्डिंगली, उसको देने पड़ेंगे। ओके, अगला देख लेते हैं, पार्ट 5 है यहाँ पे। Anil promises to pay rupees thousand to assistant working in the income tax department as he has to collect his income tax refund from the department. Subsequently he refuses to pay. Anil ने बोला था उसे कि भाई मैं तेरे को 1000 रुपये दूंगा। किसको बोला था? एक असिस्टेंट को जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में काम कर रहा है, उसको वहाँ से अपना रिफंड लेना था, इनकम टैक्स रिफंड, ठीक है। तो लेकिन बाद में वो देने से मना कर देता है। बताओ इसका आंसर। चलो मैं बताता हूँ। अगर आपने सोचा है कि भाई उसे देने पड़ेंगे तो गलत है बिल्कुल। क्यों? क्योंकि भाई देखो ये एक इल्यूजरी consideration है। यहाँ पे जो असिस्टेंट है ये उसकी पहले से ड्यूटी है कि वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में काम करता है, उसकी ड्यूटी है कि वो अनिल को इनकम टैक्स रिफंड दे, ठीक है। तो उसके लिए उसको अलग से पैसे नहीं दिए जाएंगे, उसका काम है, ठीक है, ये भी अपने पढ़ा हुआ है। ओके, तो अनिल को 1000 रुपये देने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, क्वेश्चन 6 कहता है A writes to B, at the risk of your life you saved me from fire, I promise you to pay rupees 50,000 and A refuses to pay B, can B recover the amount? भाई ए ने खुद बोला था उसको कि मैं तेरे को 50,000 दूंगा, फिर उसने मना कर दिया, तो क्या वो अमाउंट रिकवर कर सकता है बी? बताओ। देखो सेक्शन 25(2 के अकॉर्डिंग यहाँ पे एक पास्ट वॉलंटरी सर्विस के लिए कंपेंसेट करने का जो प्रॉमिस है ये वैलिड है। इस प्रॉब्लम में जो सर्विसेज हैं वो बी ने दी थी ए के बेनिफिट के लिए, अगर ए रिफ्यूज़ करता है जो उसने प्रॉमिस किया था तो बी रिकवर कर सकता है। सिंपल अगर मैं शॉर्ट में कहूँ तो भाई देखो ए ने वादा किया था और अब वो मुकर रहा है, तो बी उससे रिकवर कर सकता है पैसे। ओके, अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि 97% लोग बिना Subscribe किए वीडियो देख के चले जाते हैं। अब ऐसा क्यों करते हो यार, Subscribe कर दो, आपको फ़ायदा ही होगा। आपको जब भी वीडियो आएगी मेरी आपको अपने सब्सक्रिप्शन पेज पे दिख जाएगी, और अगर बेल आइकन दबा दोगे आप तो नोटिफिकेशन आती रहेगी ताकि आप सबसे पहले मेरी वीडियो देख सको और कोई वीडियो मिस ना कर दो, ठीक है ना। तो Subscribe जरूर कर देना, बेल आइकन दबा देना। ओके, क्वेश्चन 7 की बात करते हैं। A owed a sum of 15,000 rupees to B, the debt was barred by limitation act. A signed a written promise to pay rupees 10,000 to B on account of his time barred debt. Can B claim rupees 10,000 from A? देखो भाई, वही जैसा मैंने आपको पहले एक क्वेश्चन कराया था, ये उसके सिमिलर।
तो इसमें क्या है कि ए ने उसको बोला बी को पंद्रह हज़ार रुपये दूंगा, वही टाइम बार्ड हो गया, डेट हो गया लिमिटेशन एक्ट के अकॉर्डिंगली ख़त्म हो जाते, तो तब ए ने कहा कि मैं तेरे को दस हज़ार दूंगा। तो अब बी क्या वो क्लेम कर सकता है? बहुत सिंपल है भाई, देखो जो उसने प्रॉमिस किया था वो यू नो, uh, एनफोर्सेबल है, ठीक है ना, तो ये वैलिड कॉन्ट्रैक्ट है, बी जो है दस हज़ार क्लेम कर सकता है, ठीक है। जो डेटर है और जो एजेंट है उसने साइन किया हुआ है उस पर, उसने एग्री किया है। अब वो पूरा अमाउंट पे करने के लिए भी हो सकता है या फिर कम अमाउंट पे करने के लिए भी हो सकता है, ठीक है ना। तो ए ने साइन किया था इसीलिए ये वैलिड कॉन्ट्रैक्ट है, बी अपने पैसे क्लेम कर सकता है। ओके, एट्थ क्वेश्चन कहता है A received summons to appear before a court of law to give evidence. B, who was a party in the said case, promised to pay A rupees 5,000 for attending the court to give attendance. Uh, sorry, <laughs> attendance कह रहा हूँ, evidence. Can A claim rupees 5,000 from B after appearing before the court? Discuss. जल्दी सोचो, बहुत ईजी है। चलो आंसर बताता हूँ इसका। भाई देखो, जो उसने करना है आप उसके लिए उसको पैसे दे के यू नो कॉन्ट्रैक्ट नहीं बना सकते हो, ये एक एग्जिस्टिंग, uh, यू नो कॉन्ट्रैक्ट है, ये consideration नहीं रहेगी। अब जो वो है उसकी ड्यूटी है यार, किसको बोला था उसने? बी को बोला था। बी की ये ड्यूटी है कि वो कोर्ट में आए, एविडेंस दे, ठीक है। अब उसके लिए ए उसको पाँच हज़ार देगा, इल्यूजरी है ये, प्री एग्जिस्टिंग ड्यूटी है ए की, तो ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा, ठीक है ना। ओके, लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है X son was caught in fire in a burning house. X offered a reward of 2 lakh rupees to anyone who would rescue his son. Y, a fireman at a great risk of his life and health, rescued X son. Can Y claim the reward money? Explain with necessary reasons. बहुत ईजी है, जल्दी। ओके, जिस जिसने कहा है कि नहीं भाई वो अपने पैसे नहीं ले सकता क्योंकि ये फायरमैन की ड्यूटी है ऐसा करना, तो आपका आंसर बिल्कुल ही गलत है। <laughs> गलत क्यों है देखो, अब ये उसकी नॉर्मल ड्यूटी है, मानता हूँ उसको बचाने की, लेकिन अपनी ज़िंदगी को दांव पे लगा के उसको बचाना ये उसकी ड्यूटी नहीं है। जब कोई अपनी, जब कोई इंसान अपनी नॉर्मल ऑफिशियल ड्यूटी से ज़्यादा करता है ना, तो उसको consideration दिया जा सकता है। अब यहाँ पे वो लीगली बाउंड नहीं था फायरमैन कि वो अपनी, अ, जान दांव पे लगा के वो उसके बेटे को बचाए, लेकिन फिर भी उसने ऐसा किया। क्यों? क्योंकि एक्स ने उसे कहा था मैं दो लाख रुपए दूंगा, तो इसीलिए वाई दो लाख रुपए का हकदार है, ठीक है ना। तो यही था आज की वीडियो में, उम्मीद है आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ आ गई होंगी, वीडियो पसंद आई होगी। अगर ऐसा है तो लाइक ज़रूर कर देना, नीचे कमेंट भी कर देना, ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो ताकि फ़ायदा सबका हो जाए, और चैनल Subscribe करके बेल आइकन को दबा देना। मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक ले tata bye bye and thank you.